नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सीएनबीसी आवाज पर। आप देख रहे हैं खिलाड़ी नंबर वन और मार्केट के एक्शन पर हमारी नजरें रहेंगी, जहां पर आज शुरुआत मजबूती के साथ हुई। ऊपरी लेवल से कुछ मार्केट हल्का जरूर हुआ, लेकिन अब भी आप गौर करिएगा तो 80 अंकों का इजाफा, चौरासी अंकों का इजाफा निफ्टी 50 आपको दिखा रहा है। वहीं अगर आप ध्यान दीजिएगा निफ्टी बैंक में क्या हो रहा है, आ, कल के सत्र में ऑफकोर्स जोश लौट रहा था। निफ्टी बैंक अभी भी 130 अंकों की बढ़त पर कारोबार कर रहा है। और आप मिड कैप इंडेक्स देखेंगे, मिड कैप इंडेक्स में कुछ वॉलेटिलिटी कल देखने को मिली थी, लेकिन आज एक पुल बैक है, 330 अंकों तक का इजाफा यहां पर बन रहा है। ये है आपके लिए ताजा हाल। एडवांस डिक्लाइन रेशियो, बढ़ने वाले शेयरों की संख्या ज्यादा है। आपके लिए लेकर आते हैं वो सभी काउंटर्स जो दरअसल निफ्टी में अच्छा कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं तेजी की तरफ। HDFC bank, Bharti, Kotak और बजाज ऑटो वो स्टॉक्स है। आईसीआईसीआई बैंक कुछ बैकफुट पर, टाटा मोटर्स, आईटीसी और टीसीएस में दबाव। ध्यान रखिएगा टाटा मोटर्स के लिए दूसरा सत्र है जहां पर बिकवाली की पोजीशंस हावी हैं। ऐसे में हमारे जानकारों की क्या रणनीति रहेगी, उनके रिटर्न्स क्या बने हैं, वो आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे और फिर बात करेंगे आज आ, किस तरह के मूव्स एक्सपेक्ट किए जाएं। तो ये हाल देवांग करीब दो परसेंट के रिटर्न्स पर, माइनस टू पॉइंट टू परसेंट के रिटर्न्स रूपक के और माइनस सिक्स परसेंट के रिटर्न्स ओम मेहरा के। रूपक, आपकी अप्रोच क्या रहेगी इस मार्केट में?
अप्रोच लॉन्ग साइड की रहेगी और फोकस मिड कैप पे रहेगा, क्योंकि मुझे लगता है कि निफ्टी आज का दिन एक्सपायरी अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास ही होगा, क्योंकि कॉल राइटिंग स्ट्रॉन्ग है पच्चीस हजार एक सौ पे और पुट राइटिंग स्ट्रॉन्ग है twenty four thousand nine hundred पे। तो इंडेक्स में साइडवेज मूवमेंट के एक्सपेक्टेशन है, तो फोकस रहेगा मिड कैप में लॉन्ग साइड की।
रूपक का पोर्टफोलियो आप स्क्रीन पर लेकर आएंगे। आई थिंक आईएक्स के ट्रेड को ये अभी भी होल्ड कर रहे हैं। आ, यहाँ पर एक मौका तेजी का आ, इन्होंने पकड़ा। एसकेएफ वाला ट्रेड भी, एंड आई आई रिमेंबर ये सिक्सटी फोर हंड्रेड की बात कर रहे थे, सिक्सटी फोर सिक्सटी फाइव हंड्रेड उस टारगेट के लिए अभी भी होल्ड कर रहे हैं। रूपक, एक ट्रेड जोड़ सकते हैं आप, वो क्या रहेगा?
रहेगा आज का एस्टा डीएम स्टॉक की एक साइडवेज पैटर्न की एक ब्रेकआउट देने की तैयारी में है और वॉल्यूम भी राइजिंग है, तो मेरे ख्याल से स्टॉक में अच्छी खासी अपसाइड देखने को मिल सकता है। फोर सिक्सटी फाइव तक जा सकता है शॉर्ट टर्म में और नीचे एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा चार सौ चार पे।
चार सौ चार का स्टॉप लॉस, फोर सिक्सटी फाइव की तैयारी कर रहा है काउंटर। बाय साइड का ये ट्रेड है। स्टॉक आपके सामने सवा दो परसेंट ऊपर है। है। आ, दोनों में से कोई ट्रेड रूपक जो अभी लिया जा सकता है?
डिक्सन अच्छा लग रहा है क्योंकि डिक्सन इंपॉर्टेंट जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर सस्टेन कर रहे हैं लगातार पिछले दो तीन दिनों से, तो अपसाइड में कंटिन्यू रहेगा momentum. On the higher end तेरह हजार छह सौ तक जा सकता है और नीचे एक सपोर्ट हो जाएगा बारह हजार दो सौ पचास का।
चलिए काम करते हैं। चलिए सारे ट्रेड्स मैं आपके लिए रिकैप अप करना शुरू करूंगी जो हमारे जानकारों ने दिए हैं सौदे। आ, इसमें आ, लेकर आइएगा एक एक, ये तो आपने रिटर्न्स दिखा दिए, एक एक करके पहले ट्रेड्स देखते हैं। H U L three thousand sixty target है, एशियन पेंट 3515 का टारगेट, बाई साइड का ट्रेड, साइंट नया जोड़ा है 2230 टारगेट, 2065 का स्टॉप लॉस, ये देवांग का पोर्टफोलियो है। रूपक के केस में अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पर भी इन्होंने कुछ एडिशंस किए हैं, साइंट टॉप परफॉर्मर है देवांग के लिए। अब लेकर आइएगा आप रूपक का पोर्टफोलियो, आई एक्स 245 के लिए होल्ड कर रहे हैं, एस के एफ पी 6500 के लिए होल्ड किया, एस्टर डी एम नया जोड़ा है 465 टारगेट, 404 का स्टॉप लॉस है। और अब टॉप रिटर्न्स के लिहाज से आई एक्स मैक्सिमम जोड़ रहा है, लेकिन एस के एफ मैक्सिमम निकाल भी रहा है। अब आते हैं ओम के पोर्टफोलियो पर, तो नया ट्रेड टीवीएस मोटर भी अभी ऐड किया, 2880 का target, 2740 stop loss. Safari industries इन्होंने जोड़ा है, 2700 का टारगेट, 2420 स्टॉप लॉस है। और एडवांस्ड एंजाइम को कैरी करें, 575 का टारगेट है, 475 इनके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। इन तीनों में सबसे ज्यादा रिटर्न्स इनके लिए एडवांस्ड एंजाइम ही कमा कर दे रहा है। अब ओवरऑल रिटर्न्स की सिचुएशन आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे। आ, स्थिति में कुछ बेहतरी होनी चाहिए। आ, ओम अब पॉजिटिव टेरिटरी में आ चुके हैं। देवांग देखिए अब दूसरे स्थान पर, तो ओम 1.72% के रिटर्न्स पर, देवांग 1.31% के रिटर्न्स पर, रूपक माइनस 1.85% के रिटर्न्स पर। आज का दिन है और ऑफ कोर्स कल का दिन, कल फ्राइडे का सत्र, उसमें भी कई सारे ट्रेड्स आपको मिलेंगे। आ, कोई भी बदलाव अगर हमारे जानकार करने वाले हैं आज आगे, उसका एक अपडेट 1 बजे के आसपास आपको मिलेगा जरूर। तो good luck to you gentleman, आपके अपडेट्स का इंतजार रहेगा। लेंगे एक ब्रेक, आगे ध्यान कमोडिटी मार्केट के एक्शन पर।